आज पूरे विश्में लगवग 30% लोग मोटापे के शिकार हो चुके हैं और इसकी वजह से वो लोग तमाम बिमारियों से भी लड़ रहे हैं इस बीडियो में हम बात करेंगे वजन कम करने के 5 वे ज्यानिक तरुकों के बारे में बजन कम करने का सबसे बढ़िया तरीका है आप अपना कैलोरी इंटेक कम कर लें कैलोरी इंटेक से मेरा मतलब है इस प्रसीपर हम जो भी चीज़े खाते हैं उसमें उर्जा होती है ये उर्जा किसी खाद्र प्रदात में कम होती है और किसी में ज्यादा इस उर्जा को ही कैलरी की एकाई में मापा जाता है अगर हम एक हपते में अपने भोजन से 3500 कैलरी कम कर दें तो हमारा आदा किलो बजन कम हो जाएगा इसी सिद्धान पर आदारित मैं आपको पांच जिर्ष बताता हूँ जिसे अपनाने से आप बहुत जल्द पतले हो जाएगे नमबर वन हमेशा खाना सोने से दो या तीन घंटे पहले खा लिया गए इससे जो उर्जा आपको उस खाने से मिली वो खर्च होगी और खाना भी अच्छी तरह पचेगा लेकिन अगर आप खाना खाने के तुरंद बाद सो जाएंगे तो उस खाने की कैलरी आपके शरीर मे बनी रहेंगी और जब ऐसा रोज होने लगेगा तो वो कैलरी मोटे पेट का रूप ले लेंगी नमबर टू आप डेली आदा से घंटे एक्साज जरूर करें चाहें वो वाकिंग डांसिंग रनेंग या स्पोर्स के रूप में हो एक्साज करने से उर्जा की खपद होती है और मास्पेशियों का भी निर्माण होता है अगर आपकी मास्पेशियां बढ़ेंगी तो आपकी उर्जा की खपद भी बढ़ेगी और आपका बजन कम होने लगेगा नमबर 3 आप अपना breakfast खाना कभी न भूलें अगर आप अपना breakfast नहीं करेंगे तो पूरे दिन में आप ज़्यादा खाना खाएंगे क्योंकि breakfast आपके blood sugar और hormone levels को normal करता है जिसकी वज़से आपको दिन में ज़्यादा खाना खाने की इच्छा नहीं करेंगी और calorie intake भी कम हो जाएगा नमबर 4 आप ज़्यादा calorie वाला भूजन ना करें जैसे तली और मीठी चीज़ हैं और खास करके चीनी या चीनी से बने हुए उत्पात खाना बिल्कुल कम कर दीजिए चीनी में बेकार calories होती हैं जिश्य शरीर में मास ज़ल्दी बढ़ता है नमबर 5 आप पानी खूब पिया करें एक नॉर्मल अडल्ट को दिन में लगवक 3-4 लीटर पानी पीना चाहिए और अगर बजन कम करना चाहते हैं तो खाने से पहले पानी ज़रूर पियें इससे आपका पेट खाने से जल्दी भर जाएगा और आप कम calories इंटेक करेंगे साथ में आपको पानी से होने वाले health benefits भी होंगे इसलिए हस्ते रहिए मुश्कराते रहिए इन टिप्स को follow करके आप पुना वजन कम कर लीजिए और अगर आपके कोई सवाल है तो हमें comment section में ज़रूर पूछिए और मेरे अगले वीडियो देखने के लिए चैनल को तरण सब्स्राइब करें